अस्सलाम वालेकुम dear learner, trader and investor, my name is Muhammad Faisal Munir और आज का जो हमारा शेयर है वो Pak Datacom Limited है, जिसका सेक्टर टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये हमें शेयर कब और किस प्राइस पे बाय करना चाहिए, इसके फंडामेंटल और Technical Analysis, कुछ न्यूज़ जो Pak Datacom Limited से रिलेटेड, और ये इन्वेस्टमेंट किस टाइप की है, लॉन्ग टर्म के लिए हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या Short Term के लिए, और प्रॉफिट टेकिंग का सही टाइम क्या होगा। Now moving toward our stock current market position. Currently जो Pak Datacom Limited company technology and communication sector की है, इसका जो शेयर ट्रेड हो रहा है वो फिफ्टी टू रुपीज एटी सिक्स पैसा पे है और इसका वॉल्यूम सिक्स थाउजेंड जनरेट हुआ है। और अगर इसका फिफ्टी टू वीक की रेंज देखें तो वो फोर्टी टू रुपीज सिक्सटी नाइन पैसा से वन फोर्टी वन रुपीज इलेवन पैसा है, जो कि करंटली अगर आप देखें तो फिफ्टी टू रुपीज एटी सिक्स पैसा ये तकरीबन फिफ्टी टू वीक के लो के करीब ही ट्रेड हो रहा है। और अगर इसकी डे रेंज की बात की जाए तो फिफ्टी वन रुपीज सेवेंटी पैसा से फिफ्टी थ्री रुपीज टेन पैसा तक रही। अब हम शेयर के Fundamental Analysis की तरफ मूव करते हैं और इसकी अर्निंग पर शेयर को देखते हैं। अर्निंग पर शेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से दो हज़ार अठारह में इसकी अर्निंग वन पॉइंट नाइन फोर रही, दो हज़ार उन्नीस में फोर्टीन पॉइंट फाइव नाइन, दो हज़ार बीस में पॉइंट सिक्स नाइन और दो हज़ार इक्कीस में वन पॉइंट फोर थ्री रही। और अगर इसकी क्वार्टरली अर्निंग पर शेयर को देखा जाए तो लास्ट चार क्वार्टर की अगर अर्निंग पर शेयर को अक्यूमुलेट किया जाए तो वो दो रुपये चौसठ पैसे बनती है। और अगर इसकी आखिरी क्वार्टर की अर्निंग पर शेयर को देखा जाए तो वो चार रुपये चौदह पैसे है। और अगर खाली एक क्वार्टर की अर्निंग पर शेयर चार रुपये चौदह पैसे है और इसकी अर्निंग पर शेयर इस क्वार्टर में क्यों बढ़ी वो हम आगे न्यूज सेक्शन में डिस्कस करेंगे। और फर्दर ये कंपनी कैसे मूव कर रही है, इसकी अर्निंग पर शेयर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा वो भी हम न्यूज सेक्शन में डिस्कस करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि इसकी अब अर्निंग पर शेयर पॉजिटिवली बढ़नी शुरू हो गई है, जो कि दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बीस के मुकाबले में काफी ज्यादा है। अब हम इसकी बैलेंस शीट की तरफ मूव करते हैं और इसकी डेट टू इक्विटी रेशियो को देखते हैं। डेट टू इक्विटी के कंपैरिजन में अगर हम देखें तो हमारे पास जो शेयर होल्डर की टोटल इक्विटी आ रही है वो एट जीरो फोर बिलियन आ रही है, जबकि इनकी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी 73 बिलियन और शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी 395 बिलियन है, जिसका मतलब है कि इसकी टोटल लाइबिलिटी 469 बिलियन है और शेयर होल्डर इक्विटी 804 बिलियन, जो कि 63 एंड 37% रिस्पेक्टिवली बनता है। और इसकी डेट टू इक्विटी रेशियो देखें तो वो टू रेशियो वन तकरीबन बन रही है, जो कि कंसिडर्ड एज आइडियल है। अब हम इसके पे आउट की तरफ मूव करते हैं। पे आउट में अगर आप देखें तो ये दो तरह का पे आउट दे रहे हैं, एक डिविडेंड पे आउट और एक बोनस पे आउट। डिविडेंड पे आउट इन्होंने पिछले तीन साल में दिया है, जो कि दो हज़ार उन्नीस में चालीस परसेंट, बीस में दस परसेंट और दो हज़ार इक्कीस में पंद्रह परसेंट था। और बोनस पे आउट अगर आप देखें तो इन्होंने दो हज़ार बीस में दस परसेंट और दो हज़ार इक्कीस में दस परसेंट दिया है। It's mean अगर दो हज़ार उन्नीस के इख्तिताम पे आपके पास एक सौ शेयर था तो वो दो हज़ार बीस के इख्तिताम पे बढ़ के एक सौ दस हो गया और दो हज़ार इक्कीस के इख्तिताम पे वो एक सौ इक्कीस शेयर्स हो गए। ना सिर्फ आपके शेयर्स बढ़े बल्कि आपको हार्ड कैश की सूरत में डिविडेंड पे आउट भी मिला। तो डिविडेंड पे आउट और बोनस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कंपनी ने आखिरी दो साल में काफी अच्छा इंप्रूव किया है। और अगर आप इस, इसके आखिरी क्वार्टर को देखें तो वो भी चार रुपए सत्रह पैसे, जो कि आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की तरफ जा रहा है, जिसकी रीजन हम आगे न्यूज में डिस्कस करेंगे। अब हम इसके Technical Analysis की तरफ मूव करते हैं और उसमें सबसे पहले इसकी high low rate per share को देख लेते हैं। अगर आप Datacom Limited कंपनी का लास्ट एक साल का एनालिसिस करें तो लास्ट एक साल में इसने अपना हाईएस्ट पॉइंट वन फोर्टी वन रुपीज एंड इलेवन पैसा रखा, जबकि इसका लोएस्ट फोर्टी टू रुपीज सिक्सटी नाइन पैसा था। और अगर आप इसके आखिरी तीस दिन का एनालिसिस करें तो आप देखेंगे कि इसका जो फोर्टी टू रुपीज सिक्सटी नाइन पैसे जो पूरे साल का लोएस्ट था वो आखिरी तीस दिन में ही रहा है, जबकि इसका हाईएस्ट फिफ्टी एट रुपीज सिक्सटी एट पैसा है। और अगर आप देखें तो करंटली ये फिफ्टी टू रुपीज एटी सिक्स पैसा पे ट्रेड हो रहा है। अब हम डेटाकॉम लिमिटेड कंपनी के चार्ट की तरफ मूव करते हैं और कुछ ग्राफिकल प्रेजेंटेशन इसकी देखते हैं जो कि पिछले एक साल के दौरान क्या रही। ये Pak Datacom Limited कंपनी का एक साल का चार्ट है जिसमें हमने R S I relative strength index को ही बेस बनाया है, जो कि आर एस I currently forty four पे है और चालीस के करीब आर एस I को बाइंग पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा अच्छा कंसिडर किया जाता है। करंटली ये शेयर फिफ्टी थ्री रुपीज के करीब ट्रेड कर रहा है, जबकि मैं हमेशा आपको कहता हूं कि आप कोई भी स्टॉक लें तो उसका स्टॉप लॉस जरूर कंसिडर करें। तो इसके स्टॉप लॉस हम लोग फोर्टी टू रुपीज फिफ्टी पैसा कंसिडर करेंगे और इसकी जो बाइंग रेंज बन रही है वो पचास से पचपन है। और इसकी जो पहली प्रॉफिट टेकिंग आप करेंगे, अगर आप इसको कैपिटल गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं तो वो सिक्सटी सिक्स रुपीज एटी थ्री पैसा है, जो कि दो से तीन माह में एक्सपेक्टेड है। और अगर आप इसकी सेकंड प्रॉफिट टेकिंग की तरफ जाते हैं तो वो एटी टू रुपीज है, जो कि अगले चार से छह माह में एक्सपेक्टेड है। यानी कि ये कंपनी ना सिर्फ आपको कैपिटल गेन दे सकती है बल्कि एक अच्छे इंप्रेसिव पे आउट की शेप में आपको रेवेन्यू गेन भी दे सकती है। अब हम इसकी न्यूज की तरफ मूव करते हैं। अगर हम Pak Datacom Limited कंपनी की बात करें तो करंटली इन्होंने अपनी वेबसाइट को काफ़ी ज़्यादा डेवलप किया है और अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी को काफ़ी इंप्रूव किया है, क्योंकि आने वाले दिनों में टेक्नोलॉजी मजीद बेहतरी की तरफ जाएगी। इसको देखते हुए इन्होंने अपनी एडवर्टीजमेंट पहले से मजीद बेहतर की है, जबकि इनकी प्रोडक्ट्स ऑलरेडी ही एग्जिस्टिंग काफ़ी बेहतर थी और इन्होंने इसमें भी एडिशन किया है, जो कि हम सर्विस एंड सोल्यूशन सेक्शन में देख सकते हैं। वैसे मैं इस वेबसाइट का लिंक भी आपसे शेयर कर दूंगा, जो कि आप मेरी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में से भी देख पाएंगे। अगर आप इसकी सर्विस और सॉल्यूशंस को देखें तो उसमें सबसे पहले हमारे पास सैटेलाइट कनेक्टिविटी आ जाती है और सैटेलाइट कनेक्टिविटी में इन्होंने वी सैट को, इन्होंने वी सैट का सोल्यूशन जो है ना सिर्फ नॉर्थ एरियाज ऑफ पाकिस्तान में बल्कि पूरे पाकिस्तान में भी ये पहुंचा रहे हैं। और इसके साथ साथ इनकी नेटवर्क अवेलेबिलिटी अब मोर देन 99.9% हो चुकी है। 24/7 ना सिर्फ ये अपने नेटवर्क की मॉनिटरिंग कर रहे हैं बल्कि हर किस्म की कंप्लेन मैनेजमेंट को भी 24/7 टैकल कर रहे हैं। और अगर इनके स्पेयर पार्ट की बात की जाए तो स्पेयर पार्ट के हवाले से अवेलेबिलिटी स्पेयर पार्ट्स की नेशन वाइड कर दी गई है। इनकी सर्विसेज में एक और सबसे अच्छी सर्विस आई डायरेक्ट सॉल्यूशंस है, जो कि ये अपने इन क्लाइंट्स को भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं काफी लंबी लिस्ट है, जिसमें वी ओ आई पी आ रहे हैं, ब्रॉडबैंड्स आ रहे हैं, वर्चुअल नेटवर्क्स आ रहे हैं, education, government agencies, foreign services, oil, retail, media, health care, financial audit वगैरह को भी ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करें। आई डायरेक्ट की बात करें तो iDirect hubs and routers power some of the world most powerful satellite network, providing pure end to end I P networking capabilities को कहते हैं, जिसमें ये बेसिकली इन तमाम सेक्टर्स को ये अपनी end to end services provide कर रहे हैं, whether it is VoIP, streaming media, internet access, data backup और all of the above. iDirect Unique technology make it one of the most effective satellite broadband technology available today. तो यहाँ से आप ये इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि आई डायरेक्ट कितना स्ट्रॉन्ग नेटवर्क है और ये I direct solutions Pak Datacom Limited company provide कर रही है, जो कि फ्यूचर में इसकी मांग मजीद बढ़ने वाली है। और अगर आप रेडियो सोल्यूशंस देखें तो ये रेडियो सोल्यूशंस भी प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि 40 किलोमीटर तक की रेंज के लिए बहुत ही अच्छे रिलायबल और फास्ट कंसिडर किए जाते हैं। और जहां पे फिजिकली वायर वगैरह के थ्रू नेट नहीं पहुंच पा रहा या ऑप्टिक केबल के थ्रू नेट पहुंच नहीं पा रहा, वहां पे ये रेडियो सोल्यूशन बड़े ही अच्छे कंसिडर किए जाते हैं और इसे काफी बड़ी कंपनी इससे फायदा उठा रही है। और Pakistan Datacom Limited company also offer digital radio systems, H D S L, I S D N base solutions, ये अक्सर आपने इनके नाम भी सुने होंगे, ये भी प्रोवाइड कर रही है। और अबव ऑफ ऑल इनके टेलीकॉम प्रोडक्ट्स ये बड़ा ज्यादा आजकल इन हुई हुई हैं। इनके पास wide range of telecom products हैं जो कि high end equipment related to satellite communication networking as well as certain electrical equipments. तो प्रोडक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से इस कंपनी के पास बहुत रेंज है प्रोडक्ट्स की, और ना सिर्फ प्रोडक्ट्स की बल्कि अगर आप देखें तो इनके पास अब सोल्यूशंस भी काफी ज्यादा हैं, जिनमें से radio solution, I direct solution और सिलेक्ट और सैटेलाइट कनेक्टिविटी मेजर पार्ट है। इसके अलावा भी इनके काफी ज्यादा सोल्यूशंस थे, लेकिन मैंने ये मेन हाईलाइटेड चीजें आपसे डिस्कस की हैं। On the basis of that और जो इनके पे आउट्स की सिचुएशन है उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बड़ा अच्छा शेयर है इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन मैं दोबारा कहूंगा कि इसे परचेज किन लोगों को करना चाहिए, इन्हें उन लोगों को परचेज करना चाहिए जिनका पोर्टफोलियो वन मिलियन से कम है। उसकी रीजन क्या है? उसकी रीजन इसका वॉल्यूम है, क्योंकि इसका वॉल्यूम बहुत ज्यादा जनरेट नहीं होता, इसका वॉल्यूम एक लाख से भी कम रहता है। तो इसमें आप अपनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगा के स्टक ना हो जाएं, इसलिए ये रिकमेंडेड है कि आपकी इन्वेस्टमेंट अगर लेस देन वन मिलियन है तो फिर आप अपने पोर्टफोलियो में इस कंपनी को ज़रूर शामिल करें, क्योंकि ये काफ़ी सिक्योर इन्वेस्टमेंट है और छोटे इन्वेस्टर जो कि अभी सीख रहे होते हैं उनके लिए एक बड़ा अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप इसे दोनों तरीकों से थ्रू कैपिटल गेन जो कि 66 पहला टारगेट और 82 सेकंड टारगेट है, और रेवेन्यू गेन जो कि आप पे आउट्स की सूरत में डिविडेंड और बोनस सूरत में देख रहे हैं वो भी इंटरटेन कर सकते हैं। Technology Sector में ये काफी अच्छी कंपनी थी, इसलिए मैंने सोचा कि ये आपसे जरूर शेयर करनी चाहिए और आपको बताना चाहिए कि आप अपने पोर्टफोलियो में इसे भी कंसिडर कर सकते हैं। मैंने कुछ स्टॉक एनालिसिस वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं और आप मेरी तमाम एनालिसिस से रिलेटेड वीडियो प्लेलिस्ट में से देख सकते हैं। अगर आपको मेरी एफर्ट अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करें और अगर आप चाहते हैं कि आपको मेरी तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you and see you next time with the next video. अल्लाह हाफिज़।